अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, इस video में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह हम एक अमाउंट से उसकी परसेंटेज और उस परसेंटेज से हम किस तरह प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। ये सब कुछ हम करेंगे सिंपल एक एक्सेल की शीट में। ये मैंने एक एक्सेल की शीट क्रिएट की है, इसमें मेरे सामने ये अमाउंट है, ये इसका प्रॉफिट है और ये इसकी परसेंटेज है। इसी तरह ये अमाउंट है, इसकी परसेंटेज है और इसका हमारे पास ये प्रॉफिट आ गया है हमारे पास। अब इसको हमने किया कैसे है, इसके लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सा एक फार्मूला है, उसमें हम ऐड करेंगे। मैं आपको पहले निकाल के दिखाता हूँ कि 20% से या किसी भी परसेंटेज से हम प्रॉफिट कैसे निकाल सकते हैं। उसके लिए मैंने एक यहाँ पे अमाउंट लिखी, इसको दोबारा मैं टाइप करता हूँ 12,000, इसको 20% करता हूँ, यानी कि अब हम निकाल रहे हैं कि अगर हमारे पास 12,000 हो तो उसकी जो 20% है वो प्रॉफिट या वो अमाउंट हमारे पास क्या आएगी। उसके लिए हम एक सिंपल सा फार्मूला यूज़ करते हैं। ये देखिए, ये हमारे पास 2400 आ गई। सेम ये अब यहाँ पे हम अमाउंट चेंज करेंगे, हम 6000 करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली हमारे पास इसकी प्रॉफिट 1200 आ गई है। इसको 12,000 करेंगे तो हमारे पास ये 2400 आ जाएगी। यानी कि ये फार्मूला है, ये फार्मूला मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूँ। तो अब हम एक अमाउंट की परसेंटेज से इसका प्रॉफिट निकाल चुके हैं। अब हम देखते हैं ये हमारी अमाउंट है, उसका प्रॉफिट 2400 है, इसकी परसेंटेज 20% बनती है। अब हम एक नई रकम लेते हैं, ये 6000 है, इसका प्रॉफिट हमें 1200 आया है। तो हम ये देखना चाहते हैं कि 6000 अमाउंट का जो 1200 प्रॉफिट है वो कितना बनता है। उसके लिए हम एक सिंपल सा फार्मूला यूज़ करेंगे, बी डिवाइड, इसमें सिर्फ हम एक वर्ड यूज़ करेंगे, ये मैंने आपको दिया।
ये देखिए, ये हमारे पास 20% आ गया। अब इसको हम 12,000 करते हैं तो ये हमारे पास 10% आ गया। ये दो फार्मूले हैं जिससे आप किसी भी अमाउंट की परसेंटेज या किसी भी परसेंटेज का प्रॉफिट निकाल सकते हैं। दोनों फार्मूले मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर देता हूँ।